शिक्षा व्यवस्था ठीक चलना है, बजेट का आप 10 प्रतिशत करें, 20 प्रतिशत करें, 50 प्रतिशत शिक्षा को दे दिया, क्या शिक्षा का उद्धर होने वाला है? पैसा देने से होता है गया, ओपैसा कहा गया पता नहीं चलेगा, शिक्षा वही रहेगी केवल सिस्टिम बदलने से कुछ अच्छा होगा शिक्षा का परिवर्तन का प्रारंब बिंदु है शिक्षक यह आप सोच लीजिए क्योंकि करने वाला वही है दूसरा नहीं है कितना भी सोचे उपर से कितना भी अच्छा सोचे सारी बातों को करना ठीक से या बिगाड़ देना आपके हाथ में व्यक्ति तैयार होने से व्यवस्था पीछे चली आएगी खुदी को कर बुलंद इतना कि खुदा बंदे से पूछे बोल तेरी रजा क्या है ये हमको करने की जुरुरत है पूरे भारत में जो अध्यापक और गहे इस दुरुष्टी से भी उसकी हालत अच्छी नहीं है ये अगर खड़ा हो गया तो शिक्षक के संकट में शिक्षक खड़ा होने से उसके पीछे सारा समाज रास्ते पर उतर पर खड़ा होगा क्योंकि वो जानता है कि मेरी अगली पीड़ी का भविश्य इनके हाथ में है मैं माता पिता जन्मद आता हूँ ये उनका जीवन करता है इसके संकट में मुझे उसके पीट पर हाथ रखना चाहिए ये आपकी ताकत बनेगी ये ताकत बनने के बाद कौन विवस्था है जिसमें आपकी उपेक्षा होगी हाई कुई दुनिया में इस विवस्था हो नहीं सकते